आज हम आपको बताने वाले हैं मुवाइल से आप लोग कोई वी फॉर्म आउनलाइन कैसे कर पाईएगा और ये वीडियो स्टूडेंटों के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है तो चलिए मैं आपको बता दू आउनलाइन करते समय सबसे बड़ा प्रोब्लेम रहता ह जेपीजी में रहता है फोटो और डॉक्यमेंट जो आपको PDF फाइल में मांगते रहता है अगर आपके पास PDF या JPG मांगे चलिए 100 के भी है और वहां पे 20 के भी का मांग रहा है तो वो नहीं कर पाते हैं पहला बात उसके बाद रिसाइज नहीं कर पाते हैं पिक्सल नहीं क जो है मानके चलि एक MB का है फोटो आसानी सूसे आप के भी में जितना मनो उतना के भी में आप ला सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बस आप लोग इसे कर रिकिस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो सबसे पहले description में भी यह हम जो ह इसे आपको open कर लेना है install करने के बाद नीचर description में है और यहां से कोई भी photo चूज कर लिजेगा देखिए gallery open हो गया है यहां पे मैं favorite में एक image ले रहा हूँ चलिए यहीं image ले लिया अब इस photo का size यहां पे देख सकते हैं 0.34 MB का photo है अब यहां अपने मन से जितना मन हो उतन kb में यह photo चला जाएगा अब यहां पे देखिए file size जिसका 343 kb का है इसे मान के चलिए हम 40 kb में बनाना चाहते हैं यहां पे 40 kb लिख दिये और इसे हम start पे click कर दिये और कुछ ही second में यहां पे देखिए यह file जो है ready हो चुका है MB से यह 49.98 kb में transfer हो चुका है और सबसे important बात इसमें यह खासियत ही है इस application में इसमें आपको photo का quality जो है 0% आपको नहीं घटेगा यानि कि जो quality आपका camera में खीचा वह photo रहता है बस same quality यह रहेगा कुछ भी इसमें changes नहीं आता है तो photo को resize करना आप लोग सीखी लिए होंगे जितना मन होता है उतना में आप कर सकते ह इसको change, MB में भी क्यों नहीं हो चलिए दूसरा photo हम ले लेते हैं, MB में ही अगर कोई photo हो चलिए यह photo ले लिए, यहाँ पे देखिए यह photo जो है 362 कभी का, अगर कितना भी MB का भी रहता और यहाँ पे हम लोग जितना मन होता उतना के भी यहाँ लिग देते हैं और इसे start कर दीजेगा, उतना यह file ready हो जाएगा और QReduce नामक file में यह save रहता है, जहां से आप लोग असानी से, जैसे signature का photo रहता है, 10KB में भी, 5KB में भी आप लोग इसे file resize कर सकते हैं, तो यह हो गया आपको resize करने का, अब हम आपको PDF बनाना सिखाएंगे, कैसे JPG को PDF बना लीजिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, इसके लिए आपके mobile में application का नाम है Cam Scanner, यह paid भी है और free version में कुछ कम मिलता है, तो आपको paid नहीं pay करना है, यह free में ही आपको JPG से PDF हो जाता है, तो चलिए मैं आपको यह करना सिखा देता हूँ, सबसे पहले Cam Scanner को open कर लेना है, इस प्रेक करने के बाद photo है, तो वो photo यहां से select कर लिजेगा, अगर आपके mobile में already photo है, अगर नहीं है, यहां देखिए यह camera खुल जाता है, यह camera खुल जाता है, यह camera खुल जाया है, यहां से photo भी खीं सकते, चलिए मेरे mobile में नहीं है, तो मैं यहां पे image पे already रखा भूआ है, यहाँ पे हम लोग select करेंगे तो चलिए इस पे हम click करेंगे जैसे यहाँ पे click करिएगा चलिए यहाँ आप से हम कोई photo यह photo ले लिए यहाँ पे हम लोग click करेंगे और जितना भी photo हो जितना भी photo बनाना चाहते हैं बन जाएगा और यहाँ पर नीचे आप जो देख रहे हैं import वाला बटन इस import वाले बटन पर आपको click कर देना है जैसे import वाले बटन पर click कर यह यह आटोमेटिक डिडेक्ट कर लेगा टेक्स्ट को तो इसे आपको फुल अगर फुल बनाना एमान के चलिए हमको इतना ही पीडियप बनाना है इतना ही तो जितना पे आप लोग रखिएगा उतना यह पीडियप बन के पूरा इस घ्डि कॉरलिटी में बन जा गया ह crouch हम पूरा कर देते में और यहां पर क्लिक कर देते जैं यह सकते हैं यह रहां से चीज को आप JPG में share करना चाहते हैं या PDF में save करना चाहते हैं ठीक है तो आप लोग PDF पे कर दीजिए कि अक्के लिक ये PDF हो चुका है ये आसानी से बन जाता है इसमें किसी भी तरह की कोई भी आपको technical problem नहीं होगा बस मैं studentों के लिए important information collect करके आपको provide करते रहता हूं और दूसरा channel भी है जो description में है वहाँ पे आपको job notification अपडेट होते रहता है जब भी कोई job notification आता है तो ये थी आज के इस वीडियो में अच्छ इंफॉर्मेशन वीडियो को like जरूर कर दीजएगा अपने studentों के साथ share जरूर कर दीजएगा ताकि उन्हें भी ये information पता चले description में इसका link दे दिये हैं वहाँ से जाके आप लोग इसे download कर सकते हैं इसमें मेरा कोई भी ये जो application हम आपको बता रहे हैं इसे मेरा ये मतलब नहीं हमको ये payment दे रहा है बस मैं आप लोग के knowledge के लिए ये चीज़ बताया हूँ थाइब लोग थाइब लोग ये जापको ये लोग ये जापको ये लोग के लिए बताया है